तो फ्रिंस तो आप सब कैसे हो मैं बहुत बहुत अच्छी हूँ I hope कि आप सब भी बहुत अच्छे होंगे राइट So welcome to my channel, welcome to Indian duty guide So guys मैं जब भी कुछ नया नया content बनाती हूँ मुझे लगता है कि अपने हिसाब से कुछ बनाना जाएए हाँ product का review तो आता रहता है वो आज भी product का review है पर मुझे लगता है कि मैं जब भी अपने family से जूरती हूँ मेरी आप भी family बन चुके हूँ मतलब कहीं नगहीं लगता है कि इस family में सब जो aged people है वो सब ही लोगों को जूरना चाहिए चाहे वो boys हो चाहे वो girls हो कुछ भी हो तो मुझे कोई दिक्कत नहीं मतलब वो सारे सारे जो people है सारे जो मेरी viewers है सारे जो मेरी दोस्त है और सारे जो मेरी प्यारी भावी है आंटी है वो सभी जूरने चाहिए क्योंकि मुझे लगता है हम लोग beauty से related सब कुछ जो करते है मतलब कुछ कहीं हद तक कहीं हद तक जो सारे चीजे करते हैं तो वो हर किसी को किसी को ट्राइब करनी चाहिए ठीक है तो आज भी एक चीज का review देने वाली हूं जो की मुझे लगता है सब ही के लिए एक बहुत जरूरी चीज होने वाली है दा मॉम्स और को की देख सकते हो यह नाच्रल वीटा रीच अंडर आई क्रीम है जो की बहुत अच्छी लगी मुझे गाइस इसमें विप कॉफी ओयल है विटमीन ई है और बीट्री भी है आपकी यह डाकनेस जो डाक सार्केल बोलते हैं उसको डिद्यूस करने में हेल्प करेंगी पफिनेस कभी-कभी हमार आपको के नीचे भी फाइन लाइन होती है तो इसमें और इसको आप वह में बताती हूं कि कैसे अपको इस्तेमाल करना है और गाइस इसमें एक दम मुझे जो अच्छा लगा यह सारे टॉक्सिक आंड पैरबेंस फ्री है मिनेरल और सलफेड अच्छी जो कि मुझे बहुत अच्छी लगती है और मैंने पहले बीगा मॉंप को की दो प्रोडक्ट रिव्यू किया है जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी यह पीसरा प्रोडक्ट है जो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूं आपकी जो कॉफी जो ओयल है वो आपकी डिडियूस डिडियूस करेंगे फाइन लाइन पा और इसमें ओमेगा 3 रीच चिया शीड और भी है जो हैलोरिनिक एसीड और एवोगाडो ओयल फॉर इन्हांस यो स्कीन हाइडरेशन आपको पता है कि स्कीन हाइडरेशन मतलब अपक प्रणाइन बीच शी आपके डिडियूस करेंगे फाइन लाइन रिंकल्स को और गनिक जैमेडियो है ओयल तो हैल्पी यो स्मूधीन करेंगी स्कीन को तो चलिए इंको ओपन करते है अगर मैंकी बॉक्स के बात करूँ तो जुब बहुत प्यारा है दोस्तो बहुत प्यारा देख सकते हो और ऐसा दिखता है प्रोडक्ट तो चलिए इनको यूज करके देखते हो तो गाइस देख सकते हो कि जैसे मेरे चेहरा एकदम कोई भी मेकप नहीं है कुछ भी नहीं है तो मैंने जैसे बोला था कि यह ट्राइका ना है यह आप लोग मतलब बेट से जाने से पहले भी इस्तिमार कर से जिन लोग को बहुत हाई चापसर कर से बहुत प्रॉब्लम लेती है वो लोग इस्तिमार कर से और जो लोग की पुफिनेस है तो वो दिन में अगर घर में दर रहेगा इसको लगा के मतरब सन में मैं ठीक नहीं समझती तो चड़िए थोड़ा बहुत इसमें ले लेते हैं अगर इसको ऐसे प्रेस करेंगे तो देख सकते हो बसे क्रीम आ गया है और यह जो है ना यह एक्दम घूमता है बॉल जैसा है तो ऐसे करके इस थर के हाथ से आपको सिर्फ मिसाच करना है सिर्फ आइस के नीचे एलिया में उपर नहीं दोस्तो जैसे आप देख सकते हो दोस्तों कि मीछे ड़क से कर सो नहीं है कभी तो भी पॉफी हो जाता है कि अगर मैं थोड़ी सी नीन प्यारी हूँ वह बतलब नीन जादा हो जाए तो आइस पॉफी दिखने लगती है तो इसको खटाने में वह बहुत हिल्प करती है और फिर अहल के हाथ से अच्छे अच्छे और फिर छोड़ दीजे कुछ कर रही है तो मुझे ये प्रोड़क्ट बहुत अच्छे लगा और खात करके एक बार भी बतानी चाहँ होगी मतलब जब भी मैं ये प्रोड़क्ट यूज करती हूँ न मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैंने कुछ हेवी वाला कुछ लगा लिया है और मुझे ऐसा नहीं लगत कुछ इसमें से कोई दिक कत हो लिए ऑप लिक्कत हे हे ऊतोगा लिए मुझें हो आई पर इर्रीटेशं लगा दोस्तों ये मुझे सच्म्रे में अच्य लगा लगा कि जैसे हुमारी हो पसंना है, so don't forget to like, share and subscribe. Thank you, keep watching.